Okay, let us take some more problems. हमें एक सिग्नल गिवन है x of t is equal to sine of two pi by three t into में cos of four pi by five into में टी, और हमें बताना है कि ये सिग्नल periodic है या नहीं है, और अगर ये periodic है तो हमें इसका क्या बताना है, period बताना है। अभी तक मैंने आपको जो क्वेश्चंस कराए थे उसमें या तो बीच में प्लस रहता था या फिर माइनस रहता था। यहाँ पे क्या है, मल्टीप्लाई की फॉर्म में है सिग्नल। तो जब कभी भी सिग्नल इस तरह से आपको मिलेगा तो क्या करो, कोई ना कोई फॉर्मूला बनाने की कोशिश करो। तो एक काम करते हैं ना, इसको टू से डिवाइड कर देते हैं और टू से मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा हमारे पास two sine of two pi by three t into में cos of this is four pi by five into में टी, ये हमारे पास आ गया। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने यहाँ पे इसको टू से डिवाइड किया और टू से क्या किया, मल्टीप्लाई किया। अब हमारे पास यहाँ पे जो फॉर्मूला बनेगा वो फॉर्मूला बनेगा two sine A cos B. क्या बनेगा फॉर्मूला हमारे पास बनेगा two sine A cos B, two sine A cos B ये किसके इक्वल होता है, this is equal to sine of A plus B, ठीक है, और प्लस में क्या रहेगा हमारे पास, sine of A minus B हमारे पास रहेगा। बताइए पूरी क्लास में किसी भी स्टूडेंट को कोई भी डाउट यहाँ तक क्लियर है? बस इसी फॉर्मूले को अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, यूज करेंगे। तो हमारे पास बीच में क्या आ जाएगा, प्लस आएगा या फिर हमारे पास क्या आएगा, माइनस आएगा, जिससे क्वेश्चन सॉल्व करना और ज़्यादा आसान हो जाएगा। So this is equal to, देखते रहेगा बोर्ड पे, एंजॉय कीजिएगा इसको। This is one by two, ठीक है, sine of A plus B. तो मुझे बताओ साइन ऑफ इन दोनों को ऐड करना है, तो ये हो जाएगा आपके पास two pi by three plus में फोर पाई बाई में फाइव, फोर पाई बाई में फाइव इंटू में क्या रहेगा टी, उसके बाद प्लस में this is sine of this is sine of two pi by three, this is two pi by three minus में फोर पाई बाई फाइव इंटू में क्या रहेगा टी, और ये हमारे पास क्या हो गया, ब्रैकेट क्लोज हो गई है। इतना क्लियर है? Let us solve further. So this is equal to में one by two bracket start. तो एलसीएम अपने पास कितना आएगा, पंद्रह, और पाँच दूनी कितने होते हैं दस, चार तीन बारह, दस और बारह कितने हो गए बाईस। तो ये हमारे पास कितना आ गया, साइन ऑफ बाईस, twenty two, twenty two pi divide by में फिफ्टीन टी, ठीक है। उसके बाद प्लस और माइनस देखते हैं अभी। उसके बाद this is plus sine of, देखिए ध्यान से, एलसीएम वही पंद्रह, पाँच दूनी दस, चार तीन बारह, लेकिन यहाँ पे बीच में माइनस है, तो पाँच दूनी दस, दस में से बारह चले गए माइनस में टू, तो ये आपके पास आ जाएगा माइनस में टू पाई बाई में फिफ्टीन टी। बताओ पूरी क्लास में किसी को कोई डाउट? आपको पता है साइन क्या होता है, ओड फंक्शन होता है, तो ये माइनस साइन अपने पास कहाँ पे आ जाएगा, माइनस साइन अपने पास यहाँ पे बाहर आ जाएगा।
यहाँ तक कोई डाउट किसी को? बस अब हमारे पास देखो, अब आपको पता है कि यहाँ पर जो ओमेगा नोट वन है, टी वन डायरेक्टली निकाल देता हूँ मैं। टी वन की वैल्यू कितनी होगी, टू पाई डिवाइड बाय में this is twenty two pi divide by में फिफ्टीन। यहाँ पे टी टू कैसे निकलेगा, this is two pi divide by में, this is two pi divide by में टू पाई डिवाइड बाय में फिफ्टीन। तो इससे ये कैंसिल आउट हो गया और इससे ये कैंसिल आउट हो गया इलेवन पे। तो टी वन की वैल्यू कितनी आ गई, टी वन की वैल्यू आ गई हमारे पास फिफ्टीन डिवाइड बाय में इलेवन, और टी टू की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, फिफ्टीन आ गई। सही है। अब इन दोनों की जब आप रेशो लोगे तो वो हमारे पास क्या आ रहा है, वो हमारे पास रेशियो नंबर आ रहा है, मतलब सिग्नल periodic है। तो period कैसे निकालोगे, capital T is equal to में this is L C M of T one के न्यूमरेटर में फिफ्टीन और इधर भी अपने पास फिफ्टीन डिवाइड बाय में एच सी एफ, यहाँ पे कितना है अपने पास इलेवन और यहाँ पे वन, वन और इलेवन का एच सी एफ कितना आ जाएगा आपके पास वन, और एल सी एफ पंद्रह पंद्रह कितना आएगा फिफ्टीन। तो हमारे पास जो राइट आंसर है वो हमारे पास कितना आ गया, fifteen second is the right answer. तो I hope दोस्तों मैंने आपको ये जो क्वेश्चन कराया ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। इसी तरह से हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, which one of the following signal are non periodic. मतलब चार ऑप्शन गिवन है, इसमें से हमें बताना है एक सिग्नल ऐसा है जो कि हमारे पास क्या है, nonperiodic है। इसका मतलब तीन क्या होंगे, periodic होंगे। देखो आपको मैंने बताया था जो कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल signals होते हैं ये हमेशा क्या होते हैं, periodic होते हैं। सही है। अब देखो इन दोनों में क्या है, पाई नहीं है, ये मल्टीप्लाई की फॉर्म में है, तो सिग्नल इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, पाई हो या ना हो, तो ये जो सिग्नल है जब आप इसको सोल्व करोगे तो ये किस फॉर्म में आएगा, ये सिग्नल भी आपका आएगा periodic. सही है। उसके बाद देखो cos two T sine three T sine और कोस फाइव टी, ये सिग्नल भी आपके पास क्या आएगा, periodic. इस टाइप का क्वेश्चन मैं आपको ऑलरेडी करा चुका हूँ। अब ये देखो ये आपके पास क्या है, रियल एक्सपोनेंशियल, ये क्या होते हैं आपके पास, aperiodic. ये सिग्नल आपके पास क्या है, periodic है। दोनों का मल्टीप्लीकेशन आपके पास क्या हो जाएगा, aperiodic आपके पास हो जाएगा। समझ पा रहे हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वो है D, D for Dehradun is the right answer. ठीक है। अच्छा मान लो अगर मैं आपसे ये बोलूं कि हमारे पास एक सिग्नल है x of t is equal to में this is cos of under root two t, ये हमारे पास है, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं ये सिग्नल periodic होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा, क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि जितने भी इंडिविजुअल साइन होते हैं, इंडिविजुअल कोसाइन होते हैं, कॉन्टिन्यूस टाइम में, मैं डिस्क्रीट की बात नहीं कर रहा, कॉन्टिन्यूस टाइम में वो हमेशा क्या होते हैं, periodic. तो ये जो कोस है ये भी हमारे पास क्या है, periodic है। तो बताओ इस सिग्नल की जो Fundamental frequency है वो हमारे पास कितनी है, ओमेगा नोट जो है हमारे पास वो है रूट टू। तो टी की वैल्यू हमारे पास कितनी हो जाएगी, टू पाई डिवाइड बाय में ओमेगा नोट रूट टू। तो ये हमारे पास कितना आ गया, root two pi. Yes this is answer, ये आंसर है। बात समझ पा रहे हैं? तो इस क्वेश्चन में भी काफी स्टूडेंट को डाउट था तो मैंने इसको अपने वीडियो सोल्यूशन में ले लिया है। हमेशा ध्यान रखना कोस इंडिविजुअल कॉन्टिन्यूस टाइम में कोस हो साइन हो हमेशा इंडिविजुअली क्या रहते हैं, periodic रहते हैं। बात समझ पा रहे हैं? तो I hope दोस्तों मैंने जो आज आपको ये क्वेश्चंस कराए हैं इस वीडियो में ये आपको अच्छे समझ में आए होंगे।